हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। bitcoin और cryptocurrency मार्केट यहाँ रिकवर करने की कोशिश कर रही है और bitcoin 30,500 डॉलर से ऊपर पहुंच गया है। लेकिन हर कोई जानना चाहता है Terra LUNA की अपडेट। Terra LUNA की तरफ से या टेरा की जो टीम है उसकी तरफ से क्या न्यूज़ निकल के आई है, क्या कोई प्लान निकल के आ रहा है जिससे थोड़ी राहत मिल सकती है, उसके बारे में इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे। और यहाँ पे Binance ने सारे जो है ट्रेडिंग पेयर डीलिस्ट कर दिए हैं, यानी कि अपने एक्सचेंज से हटा दिए हैं। और Binance के जो सीईओ हैं वो भी खुश नहीं लग रहे हैं टेरा की टीम से। तो क्या सारी इन्फॉर्मेशन है, क्या latest news है, वो आपको बताएंगे, क्योंकि हमारी कोशिश रहती है सिचुएशन कैसी भी हो आपके साथ बने रहे। तो चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उम्मीद करता हूँ वीडियो को हमारे एफर्ट्स देख के आपने अभी तक लाइक कर ही दिया होगा। दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं Terra LUNA। अगर आज भी अगर आप सोच रहे हो कि यहाँ पे आपको अभी भी इन्वेस्ट कर देना चाहिए, यहाँ पे बहुत सस्ता हो गया है, मीम कॉइन से भी सस्ता हो गया है, आपको आप बता दूं कि यहाँ पे ये भी एक बड़ी गलती हो सकती है। क्यों? क्योंकि अगर आज हम बात करते हैं इसकी सप्लाई की, वो ट्रिलियंस के अंदर पहुंच गए। अभी भी बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि एक डॉलर पहुंच जाएगा तो क्या होगा। अरे भैया, अगर एक डॉलर पहुंच गया ना इसका प्राइस, तो ओवरऑल cryptocurrency मार्केट का जो मार्केट कैप है उससे भी ज़्यादा पहुंच जाएगा। क्या ये पॉसिबल है? अब यहाँ पे इसकी लगातार यहाँ पे सप्लाई बढ़ती रही, किसी लोगों ने नोटिस नहीं किया ज़्यादातर, क्यों आम आदमी ये सारी चीज़ें नोटिस कहाँ करता है। और सप्लाई बढ़ता रहा और प्राइस सौ डॉलर से अस्सी, पचास, बीस, दस, पाँच, एक रुपये से भी नीचे फिसल गया। अब तो कुछ पैसों के भी पैसे कैलकुलेट करोगे तो वो यहाँ पे आता है। और यहाँ पर Terra LUNA की टीम की ने जो अपडेट लेटेस्ट दी है वो निकल के आ रही है। जो टेरा ब्लॉकचेन है उन्होंने ऑफिशियली हाल्ट कर दी है, यानी कि रोक दी है, और टेरा के जो वैलिडेटर्स हैं उन्होंने अभी नेटवर्क को बंद कर दिया है और कुछ प्लान कर रहे हैं आने वाले टाइम के अंदर रिकॉन्स्टिट्यूट करने के। लेकिन यहाँ पे एक और बड़ी इंफॉर्मेशन निकल के आ रही है कि कम्युनिटी डिसाइड कर रही है जो UST है उसको फुल्ली कोलेटराइज करके, कोलेटराइज मतलब पूरा बैक करके कुछ ना कुछ रिस्टोर किया जाए, और उसके लिए कुछ प्लान यहाँ पे बनाया जा रहा है, मैकेनिज्म बनाया जा रहा है LUNA की तरफ से। लेकिन अगर आप सोच रहे हो कि यहाँ पे अभी मैं इन्वेस्टमेंट कर दूं, इतने सारे कॉइन्स ले लूं और मुझे कुछ राहत मिल जाए, तो यहाँ पे ये भी बात की जा रही है कि अटैक से पहले स्नैपशॉट लिया जाए और रिस्टोर करने की कोशिश की जाएगी। जो नए लोग अभी यहाँ पे ले रहे हैं शायद उनके लिए ये चीज़ नहीं है। अब यहाँ पे अगर आपने कोई ऐसी गलती करी और आपने सोचा, क्योंकि यहाँ पे अभी भी एक्सचेंजेस हैं कहीं जिस पे इसकी ट्रेडिंग हो रही है, कि मैं यहाँ ले लूँ और होल्ड करूँ और मेरे को भी कुछ ना कुछ राहत मिल जाए, तो भैया ये गलती मत कीजिएगा। और अपने, क्योंकि रिस्क लेने वाले और खुराफाती दिमाग वाले बहुत सारे लोग हैं, सबसे पहले दिमाग हमारा ऐसे ही चलता है, तो ऐसी गलती मत कीजिएगा। अगर आप यहाँ सोच रहे हो, पुराने जो कुछ होल्ड कर रहे हैं उनको ही राहत मिल जाए वही बहुत बड़ी बात होगी, क्योंकि टीम की तरफ से फिलहाल कोई पॉजिटिव यहाँ पे रिस्पॉन्स आता या कोई प्लान अभी तक क्लियर नहीं निकल के आया है। अब यहाँ पे कुछ ऐसी चीज़ निकल के आती है टीम की तरफ से तो बहुत राहत मिल सकती है, लेकिन ये बातें सिर्फ क्या कहने के लिए हैं, क्योंकि यहाँ पे अगर मैं सप्लाई की बात करता हूँ तो भैया कई लोग कह रहे हैं लूप होल था, फ्लॉ था, अब कई लोग कह रहे हैं इंटेंशनली यहाँ पे जो है सप्लाई बढ़ाई गई और वो लगातार माल बेचते गए। आपको क्या लगता है कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा। लेकिन सीजी जो Binance के सीईओ हैं वो तो इस बात से खुश यहाँ नहीं लग रहे हैं, और अगर उनके ट्वीट की बात करते हैं तो इससे आपको आइडिया यहाँ पे लग जाएगा। I am very disappointed जैसे UST और LUNA का जो इंसिडेंट हुआ हैंडल किया उनकी टीम ने, और मैं रिक्वेस्ट करता हूँ उनकी टीम से कि वो रिस्टोर करें नेटवर्क को और बर्न करें जो एक्स्ट्रा मिंटेड LUNA है, जो जो लूप होल कह लीजिए या जो नेटवर्क के अंदर फ्लॉ था उसकी वजह से ज़्यादा जो सप्लाई बढ़ गई उसको बर्न करें, जो UST है उसको रिकवर करें। लेकिन यहाँ पर ये टीम तो जो है अपडेट दे रही है हवा हवाई के अंदर, लेकिन जो उनका कहना है कि अभी तक कोई पॉजिटिव रिस्पॉन्स यहाँ पे नहीं मिला है, और आप कह लीजिए पॉजिटिव क्या कुछ रिस्पॉन्स ही नहीं आया उनकी टीम की तरफ से। और इसी कारण की वजह से, क्योंकि उनका मानना है कि अपने यूजर्स को Binance के अंदर जो है प्रोटेक्ट किया जाए, इसीलिए उन्होंने डिसीजन लिया कि LUNA और UST की जो है ट्रेडिंग वो सस्पेंड कर दी जाए, ताकि जो लोग और फंस रहे हैं या बाय कर रहे हैं अभी भी वो इस चीज़ से बच सकें। और उन्होंने बहुत अच्छे से ये सारी चीज़ें समझाई हैं, आपको ओवरऑल सिचुएशन समझ में आ जाएगी क्या हुई है। एक्सपोनेंशियल अमाउंट, यानी कि जैसे मैंने आपको बताया ट्रिलियंस के अंदर एक्सपोनेंशियल अमाउंट जो है मिंट हुआ, जो फ्लॉ था उनके डिजाइन के अंदर, टेरा प्रोटोकॉल के अंदर, और वैलिडेटर ने सस्पेंड कर दिया पूरा एंटायर नेटवर्क, और इसकी वजह से ना कोई डिपॉजिट कर पाया ना कोई विड्रॉ कर पाया, और एक्सचेंजेस भी इसके अंदर कुछ खास कर नहीं पाए। अब यहाँ पे आपको समझना है कि अगर नेटवर्क ही हॉल्ट हो जाएगा तो आप, हम बहुत सारे लोग एक्सचेंज को ब्लेम कर रहे थे कि भैया वो विड्रॉ नहीं करने दे रहे हैं। अब जब नेटवर्क ही नहीं रहा तो भेजेंगे कैसे, क्योंकि नेटवर्क ब्लॉकचेन के थ्रू ही तो वहाँ भेजा लेना देना होता है। अब यहाँ पर ना डिपॉजिट कर पाए ना विड्रॉ कर पाए। आने वाले टाइम के अंदर हो सकता है कुछ प्लान ये लेके आए और रिस्टोर करने की कोशिश करें जैसा हमें लगता है। अब यहाँ पे समझना है, अगर यूजर्स की बात करें, वो जो लार्ज अमाउंट जो न्यूली मिंट हुए हैं उससे अवेयर नहीं थे और वो दोबारे से बाय कर रहे थे LUNA को बिना अंडरस्टैंड किए कि डिपॉजिट यहाँ पे अलाउ और प्राइस जो है और ज़्यादा क्रैश हो सकता है। इसी सिग्निफिकेंट रिस्क को देख के उन्होंने जो है सस्पेंड कर दिया ट्रेडिंग को। लेकिन उनका कहना है कि टीम जो है कुछ ना कुछ पॉजिटिव रिस्पॉन्स दे या कुछ रिस्पॉन्स दे और इस चीज़ को चीज़ जल्दी से रिस्टोर करे और जो मिंट हुए हैं और LUNA उसको यहाँ पे बर्न किया जाए और UST को दोबारे से रिकवर करने की कोशिश की जाए।
आपको क्या लगता है क्या करना चाहिए, हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। बाकी और कोई भी latest update आएगी हम आपको करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि यहाँ पे अगर कुछ भी ये प्लान लेके आते हैं, क्योंकि ये मत भूलिएगा इनके पास में bitcoin तो होल्ड होंगे ना, LUNA जब इन्होंने बेचा होगा कुछ ना कुछ तो माल होगा ना, UST भी हो सकता है इनके पास हो, होल्ड तो कुछ होगा फंड्स, उसको बैक करके कुछ ना कुछ ऑल्टरनेटिव प्लान निकालें और लोगों को राहत दें, तो बहुत राहत हो सकती है आज की डेट में। आपको क्या लगता है LUNA की टीम को क्या करना चाहिए, कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि जो भी अपडेट होगी हम आपको लगातार यहाँ करने की कोशिश कर रहे हैं अपनी वीडियो के माध्यम से। और वीडियो को उम्मीद करता हूँ एफर्ट्स देख के लाइक तो अभी तक आपने कर ही दिया होगा। Twitter Telegram को भी फॉलो कर लीजिए, बहुत सारी इंपॉर्टेंट अपडेट न्यूज़ आती है जो हम वहाँ करते रहते हैं। और एक बड़ी न्यूज़ निकल के आ रही है cryptocurrency मार्केट के लिए, bitcoin के लिए। एमिरात जो एयरलाइन है दुबई की, आप कह लीजिए एयरलाइन है, जैसे एयर इंडिया है इंडिया के अंदर, यहाँ पर उन्होंने bitcoin एक्सेप्ट करना शुरू कर दिया है। वो bitcoin को एक्सेप्ट करने जा रहे हैं और इसने और पॉजिटिव माहौल bitcoin और cryptocurrency मार्केट के अंदर यहाँ बना दिया है। ऐसी अपडेट्स के लिए हमारे Twitter Telegram को फॉलो कर लीजिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उसी से कीजिएगा। बहुत सारे स्कैमर हमारे नाम से स्कैम करने की कोशिश कर रहे हैं, उससे आप बच पाओगे। अभी के लिए विदा लेता हूँ, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कमाते रहिए। आपका दोस्त पंकज, थैंक यू, नमस्कार, धन्यवाद।